हम इस वक्त में जिस सिचुएशन से गुजर रहे हैं पूरा देश, उसमें ऐसा लगता है कि पूरे देश में एक आतंक का माहौल पैदा किया जा रहा है और एक ख़ास कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। इसके पीछे जो भी मकासिद हों, लेकिन एक ऐसा देश जो संवैधानिक देश है, जो प्लूरल सोसाइटी है, जो एक कॉन्स्टिट्यूशन पर आधारित है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, उसमें जिस तरह के अनडेमोक्रेटिक, अनसिविलाइज्ड और इलीगल काम हो रहे हैं, और वो भी गवर्नमेंट की तरफ से, वो बहुत ज़्यादा हमें यानी ये समझ रहे हैं वो बहुत बहुत ही मुतासिर कर रहे हैं। आप जानते हैं कि पिछले दिनों पूरे देश में जिस तरह से ये यकतरफा तौर पे गवर्नमेंट ने अदालत का रोल इख्तियार कर लिया है, जुडिशरी की पोजीशन इख्तियार कर ली है कि अभी कोई आदमी, कोई व्यक्ति, उस पर केस साबित नहीं हुआ और आपने उसके घरों को डिमोलिश करना शुरू कर दिया। लोग प्रोटेस्ट में निकले, उनके खिलाफ गोलियां चला दी गई। पहले कभी आंसू गैस चलाई जाती थी, टीयर गैस, या उसके अलावा जो है वो वाटर कैनन चलाया जाता था, लेकिन आज छूटते ही जो है अगर सामने कोई मुस्लिम समुदाय का कैंडिडेट है तो आप गोली चला दें। ये बहुत ही दुख की बात है और ये जो माहौल पैदा हो रहा है इसने पूरे देश में अशांति पैदा कर दी। और हमने ये जो बात कही है बुलडोजर टेररिज्म, ये बहुत सोच समझ कर कहा। देखिए, जब भी टेररिज्म से क्या होता है, आप समाज में दहशत फैलाते हैं, समाज में भय पैदा करते हैं, समाज में लोगों को खौफजदा करते हैं। आज पूरे देश के अंदर यही स्थिति उत्पन्न हो रही है। किसने पत्थर चलाए थे, क्यों चलाए थे, उसके पीछे कौन रिस्पॉन्सिबल है, अभी ये कोई चीज, ये सब इन्वेस्टिगेशन का विषय है। लेकिन आपने हजारों लोगों पर एफ I R कर दिया, सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार कर दिया है और उन पर बड़ी सख्त धाराएं लगा दी। ये कहां का इंसाफ है? ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन जिस पर आप अमल कर रहे हैं? आपने लीगल पोजीशन भी ले ली, आप जुडिशरी भी बन गए और खुद फैसला कर रहे हैं। जावेद मोहम्मद जो हमारी नेशनल सेंट्रल वर्किंग कमेटी है उसके एक अहम सदस्य हैं और पहले वो यूपी स्टेट के वेलफेयर पार्टी ऑफ India के जनरल सेक्रेटरी थे। उनको आपने ये कहा कि वो उन्होंने वो प्रयागराज के अंदर जो जुलूस निकला था उसके अंदर वो शामिल थे और वो मास्टरमाइंड थे उसके। जो आदमी उस जुलूस में शामिल भी नहीं था, आप उनकी Facebook पेज देख लीजिए जाकर, जो इससे चंद घंटे पहले उन्होंने मैसेज दिया था कि हमें अपनी बात कहने के लिए मेमोरेंडम का सहारा लेना चाहिए, जुलूस नहीं निकालने चाहिए। उस आदमी को आपने मास्टरमाइंड बताया।
रात के साढ़े आठ बजे उसके घर से उसको गिरफ्तार किया। साढ़े बारह बजे उसकी वाइफ को और उसकी एक बेटी को आप बगैर किसी वारंट के, आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट का ये क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है कि रात में किसी महिला को पुलिस नहीं उठाएगी। आपने साढ़े बारह बजे रात में उनकी वाइफ को, जो कि डायबिटिक पेशेंट है, और एक बेटी को उठाकर ले गए और चौबीस घंटे तक इलीगली थाने के अंदर बंद कर रखा। और फिर आपने रात में दस तारीख की रात में एक नोटिस लगा दिया जावेद मोहम्मद साहब के घर पर और ये कह दिया कि ये घर जो है बगैर नक्शा पास किए बनाया गया, जबकि हम ये जानते हैं और हम आज साबित कर देंगे आपके सामने कि वो घर जावेद साहब के नाम पर नहीं है।
क्या लिखूंगा
वो जावेद साहब की वाइफ को उनके फादर ने शादी से पहले गिफ्ट किया था।
कहाँ लिखूंगा?
उस घर को तोड़ दिया गया और ये कहा गया कि इससे पहले नोटिस दिए गए थे आपको। क्या एडमिनिस्ट्रेशन को ये मालूम नहीं था कि ये घर किसके नाम से है, कौन इसका टैक्स भर रहा है, कौन उसका एक लीगल यानी उसका ओनर है, ये ये मालूम नहीं आपको? और आप चूंकि जावेद मोहम्मद वहां रहते हैं तो आपने जाकर उनका घर तोड़ दिया। किस कानून के तहत तोड़ा, कहां से ये मिल गया? योगी साहब ने एक ऑर्डर कर दिया वहां से कि हम उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे, उनके घरों को डिमोलिश करेंगे, तो प्रशासन के लिए काफी था। ये जानने की कोशिश नहीं की गई वो घर किसका है, ये इसके लिए कोई यानी खंगालने की पेपर को देखने की कोशिश नहीं की गई। और फिर ये झूठी बात कही जा रही है कि हमने पहले दस मई को उनको इन्फॉर्म किया था, फिर वक्त दिया था आने का, कोई नोटिस नहीं दिया गया था। वो पहला नोटिस था जो रात में लगाया गया साढ़े दस बजे रात में, और दूसरे दिन उसको डिमोलिश कर दिया घर। ये इलीगल है, ये आर्बिट्री है, ये अनलॉफुल है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। जावेद मोहम्मद का कसूर ये है कि वेलफेयर पार्टी ऑफ India जो पूरे ग्यारह राज्यों में काम करती है, पिछले स्टेट इलेक्शन में उसने अखिलेश यादव की पार्टी समाजवादी पार्टी को यूनिलैटरल सपोर्ट दिया।
Millat Times लिखो ना, जावेद साथ ही तो है।
पांच बार हमारी उनके साथ, अखिलेश जी के साथ मुलाकात हुई थी और पांच में से चार बार जावेद मोहम्मद भी हमारे साथ में थे।
Millat Times लिखो ना पहले,
और जावेद साहब इलाहाबाद की करीब में जो चायल कॉन्स्टिट्यूंसी है वहां से हमारे प्रपोज कैंडिडेट थे, लेकिन बाद में उस पर सहमति नहीं हो पाई, इसलिए फिर हमने उनको विड्रॉ कर लिया।
लिखना
तो और उसके बाद आप जानते हैं कि जब हमारी बातचीत चल रही थी अखिलेश यादव जी से, उसी वक्त में योगी साहब ने अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा था कि ये वेलफेयर पार्टी के साथ बात कर रहे हैं, जो वेलफेयर पार्टी का जो प्रेसिडेंट है, नेशनल प्रेसिडेंट, वो उमर खालिद का फादर है। उमर खालिद का फादर होना कोई जुर्म है क्या? उमर खालिद का कोई जुर्म साबित हुआ है क्या? उमर खालिद को जिस तरह फैब्रिकेटेड इल्जामात में गिरफ्तार कर लिया गया वो आपके सामने आ रही है, जो कुछ कोर्ट के अंदर वार्तालाप चल रहा है।
तो ये ये जो ये जो तरीका इख्तियार किया गया, सिर्फ इस वजह से इख्तियार किया गया कि जिस तरह वहां पर उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में जो अपोजिशन पार्टियां हैं उसके साथ जो बिहेवियर रूलिंग पार्टी कर रही है, उसको हमने कल भी देखा जब यहाँ पे Congress पार्टी के साथ में जो कुछ किया गया। तो चूंकि हमने यूनिलैटरली सपोर्ट किया था अखिलेश यादव को, और अखिलेश यादव की जो कामयाबी हुई उसमें थोड़ा बहुत हमारा भी कंट्रीब्यूशन था, तो हमें सबक सिखाने की कोशिश की।
वीडियो शूट करना है, फोटो खींचना पड़ेगा ना,
जावेद मोहम्मद की जो बेटी है आफरीन फातिमा, वो हमारी यूथ विंग है, हमारा स्टूडेंट विंग है फ्रेटर्निटी मूवमेंट ऑफ India, उसकी नेशनल सेक्रेटरी है। ये दोनों बा, बाप और बेटी सी ए ए के खिलाफ जो तहरीक चली थी, एंटी सी ए ए मूवमेंट जो चली थी शाहीन बाग के नाम से पूरे देश में, उस तहरीक में प्रयागराज के अंदर ये भी फोर फ्रंट में मौजूद थे।
है ना।
तो ऐसे लोगों को चुन चुनकर जो है निशाना बनाया जा रहा है और जावेद मोहम्मद की गिरफ्तारी भी उसी वजह से हुई है। और जावेद मोहम्मद को बिल्कुल गलत तरीके से उन पे गलत धाराएं लगाकर उनको गिरफ्तार किया गया। आप उनके घर को ध्वस्त कर देते हैं, घर के पूरे सामान को लाके सामने रख दे, फेंक देते हैं, उसमें कोई चीज नहीं मिलती है। बाद में पुलिस ये क्लेम करती है कि उनके पास से ऑब्जेक्शनेबल लिटरेचर मिला और वहां से कट्टे मिले। वाह भाई वाह, कट्टे मिले, किसी को मालूम नहीं कट्टे किसने देखे नहीं। और आप तीन दिन से माहौल बना रहे थे, कोई आदमी कट्टे घर में रखकर रहेगा? यानी पुलिस को इतनी अकल तो आनी चाहिए कि कोई बात कहते वक्त में यह समझना चाहिए कि, कि कौन बात के अंदर कितना दम है। एक ऐसे आदमी को जिससे कल खुद कल तक इलाहाबाद की पुलिस, प्रयागराज की पुलिस शांति के लिए और बहुत सारे प्रयासों के लिए जिसके साथ बैठती थी, वही एस पी साहब जिन्होंने उनको गिरफ्तार किया और जिन्होंने प्रेस को संबोधित किया, वो घर गए जाते थे जावेद साहब के। प्रयागराज के अंदर जितने भी ऐसे शांति के लिए प्रयास हुए उसमें जावेद मोहम्मद पेश पेश रहते। आज आप उनको एक आतंकी घोषित करते हैं, आज उनको क्रिमिनल घोषित करते हैं और मास्टरमाइंड बताते हैं। फिर जिस तरह से जुमे की नमाज के बाद जो प्रदर्शन हुए थे, किसी मुस्लिम संगठन ने कॉल नहीं दी थी, लेकिन लोगों के अंदर एक गुस्सा है। जो कुछ नुपुर शर्मा ने कहा था उस पर कोई कार्रवाई BJP ने नहीं की है, सिवाय इसके कि उनको निलंबित किया है छह साल के लिए। उस पर पूरे देश में गुस्सा है, देश के बाहर भी गुस्सा है, आपके सामने है चीज। उस पर अगर कुछ लोग प्रोसेशन निकालते हैं तो आप ईंट का जवाब पत्थर से देते हैं, आप लोगों के घर तोड़ देते हैं जाकर। सहारनपुर में दो लोगों के घर तोड़े गए, कानपुर में एक आदमी का घर तोड़ा गया और कई लोगों को, सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार किया गया। और फिर हमें अफसोस के साथ यह कहना पड़ता है कि सिर्फ ये BJP रूल्ड स्टेट में नहीं हो रहा है, बल्कि झारखंड में जहां BJP की गवर्नमेंट नहीं है, झारखंड के अंदर भी उनके खिलाफ गोली चला दी गई, दो लोग हमारे शहीद हो गए और बारह लोग जो है जख्मी हैं।
तो हम आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये डिमांड करते हैं कि जो लोग शहीद हुए हैं उनको एडिक्वेट कंपनसेशन दिया जाए, हाई लेवल इंक्वायरी इंस्टीट्यूट करवाई जाए और जितने पुलिस ऑफिसर या जितने भी पद अधिकारी जो है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल करार पाए उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए, कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। और जितने लोग गिरफ्तार किए गए हैं गलत तरीके से, इलीगल तरीके से, उन सबको अनकंडीशनल रिहा किया जाए, जावेद साहब के साथ साथ। हम ये मुतालबा करते हैं कि जो घर इलीगल तरीके, मैं अभी आपको डॉक्यूमेंट दूंगा, आप देख लीजिएगा कि टैक्स किसके नाम से भरा गया, किसके नाम से वो जगह है, कब नोटिस दिया गया, आप खुद देख लीजिएगा। हमारा ये मुतालबा है कि वो घर जो आपने जावेद साहब का कह के तोड़ा है वो उनकी बीवी परवीन फातिमा का घर है, उस घर को जैसा तोड़ा था वैसा ही बनाकर वापस लौटाया जाए। हम उनके फैमिली की तरफ से इलाहाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल कर रहे हैं। हमने national human human right commission को पे, पे कंप्लेंट लिखवाई है। हमने नेशनल माइनॉरिटी कमीशन और नेशनल विमेन कमीशन को भी एप्लीकेशन दी है कि ये जो नाइंसाफी हो रही है, जो इनजस्टिस हो रहा है, जो पूरे मुल्क में टेरर का माहौल पैदा किया जा रहा है, इस माहौल के ऊपर संज्ञान लिया जाए। हम चीफ जस्टिस ऑफ India को खत लिख रहे हैं कि जब इस देश के अंदर लोगों के फंडामेंटल राइट्स पर, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट पर जब सवाल खड़े किया जा रहा है, जब उसको खत्म किया जा रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ India को कॉग्निजेंस लेना चाहिए इन हालात का और स्टेट को क्लियर कट इंस्ट्रक्शन देने चाहिए। इसलिए कि देखिए, हमारे देश में जब भी सत्ता की तरफ से कोई इनजस्टिस होता है तो हमारे पास में जो साधन है, हमारे पास जो चीज अवेलेबल है, वो है हमारी जुडिशरी। हमें जुडिशरी में भरोसा है, हमें इस बात का यकीन है कि जावेद मोहम्मद को इलाहाबाद हाई कोर्ट से भी इंसाफ मिलेगा और हमें यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ India पूरे देश में जो वातावरण है उसको देख रहा, चीफ जस्टिस देख रहे हैं किस किस्म का माहौल पैदा हो रहा है। एक खास समुदाय को आप टारगेट कर रहे हैं, आपके इंटेंशन चाहे कुछ भी हो, आप सोसाइटी को सोसाइटी को पोलराइज करना चाहते हो। हमारा देश बरसों से एक प्लूरल स्टेट है, इसमें आपसी सद्भाव है, कम्युनल सद्भाव पाया जाता है। आप उसको छेड़ रहे हैं, उसको खराब कर रहे हैं, किसके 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 फायदे के लिए कर रहे हैं? आपके पार्टी का फायदा हो जाए, आपको चंद वोट मिल जाए तो आप देश के पूरे वातावरण को खराब कर देंगे, देश के संविधान के साथ खिलवाड़ करेंगे।
रूल ऑफ लॉ को ख़त्म कर देंगे। हम ये समझते हैं कि अब वक्त आ गया है कि यहाँ की जो सेकुलर पार्टियां हैं, यहाँ की जो सिविल सोसाइटी है, उसको आवाज़ उठानी चाहिए। और हम आपके माध्यम से उन सब लोगों का शुक्र अदा शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, उनको धन्यवाद देना चाहते हैं उन पॉलिटिकल पार्टीज को जिन्होंने इसके खिलाफ, इस इलीगल डिमोलिशन के खिलाफ, इस बुलडोजर टेररिज्म के खिलाफ आवाज़ उठाई है और जिन्होंने इसके खिलाफ ये कहा है कि ये जो कुछ हुआ गलत हुआ। हम उन सब का धन्यवाद करते हैं और हम उन सब को साथ लेकर एक नेशनल अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आइंदा जो जो देश के जो सिटीजन्स हैं उनके संवैधानिक अधिकारों का हनन ना हो, उनको नुकसान न पहुंचाए। हम सिविल सोसाइटी से भी गुजारिश करते हैं कि सिविल सोसाइटी ने हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं, लेकिन अब वक्त इस बात का तकाजा कर रहा है, ये डिमांड कर रहा है कि वो घर में न बैठे, वो मैदान में आए। हम समझते हैं कि आफरीन फातिमा को भी टेरराइज किया जा रहा है। जिस किस्म के अल्फाज एस पी इलाहाबाद ने कहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि उनके टारगेट में आफरीन फातिमा भी है। आफरीन फातिमा जे एन यू की स्कॉलर है, वहां से काउंसलर इलेक्ट हुई है। वो एक अच्छी स्टूडेंट भी है और एक अच्छी नागरिक भी है। वो हमारी यूथ विंग की एक नेशनल सेक्रेटरी है। उसके खिलाफ भी अगर कोई कार्रवाई की जाए तो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हम आपके माध्यम से ये कहना चाहते हैं और अपनी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को, रूलिंग पार्टी को भी और जो लोग अपोजिशन में उन सबको भी ये कहना चाहते हैं कि हमारे देश का संविधान सर्वप्रिय है, हमारे देश में रूल ऑफ लॉ को प्रथम स्थान हासिल है, तो कोई भी रूल ऑफ लॉ से खिलवाड़ करने की कोशिश न करे और कॉन्स्टिट्यूशन को के साथ में ये हरकत न करे कि कॉन्स्टिट्यूशन के होते हुए, रूल ऑफ लॉ के होते हुए मनमाने तरीके से, यूनिलैटरल तरीके से कार्रवाई का आगाज करें। मैं समझता हूं कि पत्रकारों के माध्यम से भी मैं पूरे देश के जनता से अपील करना चाहता हूं, जब इस किस्म का माहौल पैदा हो जाए तो जनता को खामोश नहीं बैठना चाहिए। आज एक समुदाय के खिलाफ, आज चंद लोगों के खिलाफ बुलडोजर चल रहा है, लेकिन अगर ये ट्रेंड बाकी रहा, इसको चेक नहीं किया गया, कोई सामने नहीं आया, तो मुझे यकीन है, मुझे अंदेशा है इस बात का, I have an apprehension कि उसके बाद फिर कोई नहीं बचेगा, कोई अपोजिशन पार्टी नहीं बचेगी, कोई कोई ऐसा आदमी नहीं, व्यक्ति नहीं बचेगा जो हुकूमत की की मुखालफत करे, हुकूमत के खिलाफ बात करे, वो कोई आदमी नहीं बचेगा, सबके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई होगी। तो हम एक संवैधानिक देश हैं, हम एक रूल ऑफ लॉ वाला देश है, हम एक दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, तो हमें अपने देश के सम्मान को बाकी रखने के लिए हमारे <clears throat> देशवासियों को सामने आना चाहिए। इन्हीं अल्फाज।
हमारी वीडियोस देखने के लिए बेहद शुक्रिया। Millat Times की खबरें पढ़ने, सुनने और देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर से App डाउनलोड करें। यहां आप उंगली की क्लिक में पढ़ सकते हैं चार ज़बानों में News, Urdu, Hindi, अंग्रेज़ी, बंगला। आप App पर Millat Times की वीडियोस भी देख सकते हैं। अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। Twitter और Instagram पर भी Millat Times को फॉलो करें। Millat Times की स्टोरीज हासिल करने के लिए Telegram और Whatsapp पर बराह रास्त हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे काम से आप मुतमईन हैं तो इसे जारी रखने और मजबूत बनाने के लिए हमें सपोर्ट करें। स्क्रीन पर दिख रहे और डिस्क्रिप्शन में दिए गए अकाउंट नंबर पर Millat Times को अपनी रकम भेज सकते हैं। अगर आपके इलाके का कोई मामला है, आपकी मसाइल को मीडिया में जगह नहीं दी जा रही है तो हमें ईमेल करें या Whatsapp पर मैसेज करें। हम उठाएंगे आपकी आवाज़। Millat Times मतलब मजलूमों की आवाज़, नफ़रत के ख़िलाफ़ जंग, फ़र्ज़ी खबरों से निजात। W W W dot Millat Times dot com.